हेलो दोस्तों, Orbital Chemistry classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं Pritesh Maurya.
चलिए आज के लेक्चर हम लोग देखते हैं यहाँ पर रिफाइनिंग ऑफ द मेटल्स। ठीक है, आपको पता है हम लोग क्या क्या पढ़ के आ रहे हैं। ठीक है, मैंने कहा था किसी भी ओर को कैसे, ठीक है, किसी भी ओर से कैसे मेटल को हम लोग वहाँ पर एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, एक प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ मेटल को हम लोग एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं बाहर। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहला प्रोसेस हम लोग वहाँ पर किए थे, मैंने बताया था कंसंट्रेशन करते हैं, वहाँ पर धूल मिट्टी कर जो थे सबको हटा दिया गया था, कंसंट्रेट हो चुका था हमारा ओर। उसके बाद हमने क्या किया था, उसका ऑक्साइड बना दिया। ठीक है, ओर का एक ऑक्साइड फॉर्म बनाया। ठीक है, वहाँ पर भी बहुत सारे प्रोसेस किए गए थे, अल्टीमेटली ऑक्साइड बन चुका था। फिर उस ऑक्साइड से हमने क्या किया था, ठीक है, ऑक्सीजन को बाहर निकाला था, प्रोसेस के नाम का नाम चल रहा था वहाँ पर रिडक्शन ऑफ ओर। ठीक है, ऑक्साइड ओर का रिडक्शन कर चुके हैं हम लोग, जिसकी वजह से मेटल अलग हो चुका था। ठीक है, अब मेटल बन चुका है, लेकिन अब भी वहाँ पर कुछ ना कुछ ऑब्जेक्शनल, कुछ ना कुछ वहाँ पर इम्प्योरिटीज़ बताई जाती है, क्योंकि अभी तक आपका जो भी मेटल होगा वो लगभग 95-96% के आसपास प्योर होगा, लेकिन हमको क्या करना है, 99.9% के आसपास इसको पूरा, अ, प्योर फॉर्म बनाना है। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, लास्ट में रिफाइनिंग करते हैं, रिफाइनिंग ऑफ मेटल। और ये तरीका यहाँ पर रिफाइनिंग करने के बहुत सारे तरीके आपको मिलने वाले हैं। जो पहला तरीका मैं आपको बताऊं, पहला यहाँ पर हम लोग बात करते हैं डिस्टिलेशन। ठीक है, डिस्टिलेशन इसके नाम से चल रहा है यहाँ पर, ठीक है, कोई बॉइलिंग पॉइंट वाली बात होगी। ठीक है, यहाँ पर बताया गया मेटल होगा और जो वहाँ पर थोड़ी बहुत जो इम्प्योरिटीज़ होगी, तो इसमें जो हमारा मेटल होगा उसका बॉइलिंग पॉइंट लो होगा। ठीक है, वो क्या हो जाएगा, उसका बॉइलिंग पॉइंट लो होगा। जैसे मैं जल्दी से डायग्रामेटिक फिगर बना दूं, मान लिया यहाँ पर हमारा मेटल भी है और इम्प्योरिटीज़ हैं। जो हमारा मेटल है, ठीक है, मान लिया जो हमारा मेटल है उसका क्या है, लो बॉइलिंग पॉइंट। ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट लो है, और जो हमारा यहाँ पर ऑब्जेक्शनल इम्प्योरिटीज़ हैं, ठीक है, जो इम्प्योरिटीज़ हैं उसकी हाई बॉइलिंग पॉइंट है। अब बताओ तो समझ में आ रहा है, इसको जब हम लोग हीट करेंगे, ठीक है, हीट करेंगे तो बताओ जिसकी बॉइलिंग पॉइंट कम होगी वो क्या कर जाएगा, वो जल्दी से वेपर फॉर्म में बाहर निकल जाएगा। और हम लोग क्या करते हैं कुछ यहाँ पर, ठीक है, इसी वेपर को इकट्ठा कर लेते हैं कहीं बाहर इसको, और वही हमारा क्या हो जाएगा, प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ मेटल हो जाएगा। डिस्टिलेशन सिंपल सा था, यहाँ पर एग्जाम्पल आप याद कर सकते हो। एग्जाम्पल के केस की अगर हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर जैसे जिंक हो गया, कैडमियम एंड मरकरी। ठीक है, तो ये आपको एग्जाम्पल यहाँ पर याद रखना है, डिस्टिलेशन से इसके पता ही चल जाता है यहाँ पर क्या हो रहा होगा। ठीक, चलिए अगला प्रोसेस देखते हैं हम लोग यहाँ पर। पहले मैंने बताया था आपको डिस्टिलेशन, वहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट के बेसिस पे हम लोग क्या करते थे, इम्प्योरिटीज़ को हटाते थे और प्योर मेटल का फॉर्म वहाँ पर हम लोग क्या करते थे, इकट्ठा कर लेते थे। अब यहाँ पर लिक्वेशन है, लिक्वेशन भी प्रोसेस सेम उसी की तरह है, लेकिन यहाँ पर हम लोग मेल्टिंग पॉइंट की बात करते हैं। ठीक है, मान लिया यहाँ पर एक बार मैं फिर से ऐसा आपको समझने के लिए यहाँ पर मैं फिगर बना रहा हूँ। यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका मेटल भी होगा, इम्प्योरिटीज़ भी होगी। तो एक बार फिर से जो हमारा मेटल है, ठीक है, मेटल के पास इस बार हम लोग कहेंगे लो मेल्टिंग पॉइंट है। ठीक है, उसके पास क्या है, लो मेल्टिंग पॉइंट है। और जो हमारा यहाँ पर इम्प्योरिटीज़ है, ठीक है, जो इम्प्योरिटीज़ है उसके पास क्या है, हाई मेल्टिंग पॉइंट है, मेल्टिंग पॉइंट उसकी हाई है। अब आप खुद एक बार थोड़ा सोचो, अगर इसको हम लोग क्या करते हैं, हीट करेंगे, अब जो पहले पिघलना चाहता है, जो थोड़े ही टेम्परेचर पे पिघल जाएगा, वो क्या हो जाएगा, पिघल जाएगा और उसके बाद वो ऊपर ऐसा यहाँ पर आकर के इकट्ठा होने लगा है कि नहीं, लिक्विड फॉर्म में आएगा तो ऊपर आ जाएगा। तो अब क्या हो जाएगा, इसको हम लोग, और जो इम्प्योरिटीज़ होगी उसको तो अभी पिघलने के लिए, उसको मेल्ट करने के लिए और भी हाई टेम्परेचर देना पड़ेगा। तो हम लोग जितना मेटल को मेल्ट करने के लिए टेम्परेचर चाहिए उसी के आसपास का टेम्परेचर देते हैं। मेटल क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा और उस मेल्टिंग फॉर्म को हम लोग बाहर निकालेंगे और हमारा मेटल एकदम प्योर फॉर्म में हो जाएगा। ये प्रोसेस है लिक्वेशन का। एग्जाम्पल आपको याद रखना है, यहाँ पर एग्जाम्पल में लेड हो जाए, एसन हो जाए, टिन हो जाए, ठीक है, एस बी हो जाए, बिस्मथ हो जाए, ठीक है, मरकरी हो जाए, ठीक है, इन सब का यूज़ हम लोग लिक्वेशन में करते हैं। चलिए यहाँ पर हम लोग अगला मेथड देखते हैं, इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग। ठीक है, यहाँ पर रिफाइनिंग का प्रोसेस पढ़ रहे हैं क्योंकि इससे पहले मैंने आपको एक और बताया था इलेक्ट्रोलिटिक रिडक्शन। ठीक है, और वहाँ पर मैंने बताया था फर्स्ट है, सेकंड और एल्युमिनियम के जो ऑक्साइड होते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्टेबल होते हैं, तो वहाँ पर उसका हम लोग रिडक्शन करते थे। लेकिन रिफाइनिंग प्रोसेस में यहाँ पर बताया जा रहा है ये कि यहाँ पर इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग भी यूज़ होता है। कहा गया ये कहाँ पर यूज़ होगा, किसके लिए यूज़ किया जाएगा, तो आपको याद रखना है metal such as copper, silver, zinc, tin, lead, aluminium, nickel, chromium, इन सब के लिए ये मेथड यूज़ किया जाता है इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग। और इलेक्ट्रोलिटिक नाम से ही लग रहा है कि यहाँ पर कोई इलेक्ट्रोलिटिक सेल यूज़ किया जा रहा होगा। और इलेक्ट्रोलिटिक सेल में आपको पता है क्या होता है, एक एनोड होता है, एक कैथोड होता है। आइए हम लोग ये यहाँ पर कॉपर का एग्जाम्पल लेते हैं और उससे समझने की कोशिश करते हैं इलेक्ट्रोलिटिक रिफाइनिंग होता क्या है। देखो यहाँ पर सबसे पहले आपको बात ये समझना है, एक हमारा एनोड होगा, ठीक है, और ये एनोड जो हमारा है ये क्या होता है, इम्प्योर कॉपर रॉड होगा। जो इम्प्योर मेटल हम लोग बना चुके हैं अभी तक, ठीक है, उसी का हम लोग क्या करते हैं, उन एनोड बना देते हैं, ठीक है। और एक प्योर कॉपर का मेटल लेते हैं, ठीक है, एक रॉड लेते हैं, उस रॉड को हम लोग कैथोड बना लेते हैं। तो अभी क्या समझ में आया आपको, एनोड को हम लोग क्या करते हैं, एनोड हमारा इम्प्योर कॉपर रॉड होगा, एनोड हमेशा इम्प्योर होगा, जो कैथोड होगा वो प्योरेस्ट फॉर्म होगा, ठीक है। अब क्या हो जाता है, जैसे यहाँ पर करंट का फ्लो होगा तो आपको याद रखना है यहाँ पर प्रोसेस क्या होने लगता है, यहाँ पर ये कॉपर की रॉड है, तो कॉपर की रॉड क्या करता है, दो इलेक्ट्रॉन को, ठीक है, दो इलेक्ट्रॉन को रिमूव करेगा और ये क्या हो जाएगा, कॉपर टू प्लस में बदल जाता है। ये पूरा कॉपर का रॉड है, ठीक है। यहाँ पर ये क्या करता है, कॉपर टू प्लस को बाहर निकालने लगता है। और इधर ये क्या करता है, ये वाला जो रॉड होता है ये दो इलेक्ट्रॉन को इसको दे देता है, ठीक है, ये इसको दो इलेक्ट्रॉन को दे करके अब इसको क्या करता है, कॉपर फॉर्म में इसी के ऊपर बिठा लेता है। तो आपको एक चीज़ ये समझ में आएगी समय के साथ जैसे करंट का फ्लो होगा तो यहाँ पर इस रॉड से कॉपर क्या हो जाएगा, कॉपर एक्वस फॉर्म में आ जाएगा, क्योंकि पूरा सोल्यूशन यहाँ पर सी यू एस ओ फोर का एक्वस सोल्यूशन यहाँ पर भरा गया था। इम्प्योर, इम्प्योर रॉड से मतलब एनोड से क्या हो जाएगा, कॉपर टू प्लस के रूप में बाहर निकलता जाएगा, निकलता जाएगा, निकलता जाएगा, ठीक है। और वो क्या करेगा, ये प्योर कैथोड से दो इलेक्ट्रॉन लेकर के कॉपर टू प्लस इसी कॉपर रॉड के ऊपर इकट्ठा होना शुरू कर देगा, ठीक है। आपको ऐसे समझना है। अब यहाँ पर जो कॉपर इकट्ठा होगा इसके ऊपर, ठीक है, वो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कॉपर होगा जो इसके ऊपर जाकर के इकट्ठा होगा, ठीक है, वो प्योरेस्ट फॉर्म होगा, ये आपको याद रखना है। तो इससे समझ में ये आता है, एक समय आएगा धीरे धीरे क्या हो जाएगा, इससे जो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कॉपर है वो निकल निकल के क्या करेगा, कैथोड पे जाकर के ऐसे जुड़ने लगेगा। और ये क्या हो जाएगा समय के साथ, आप बताओगे ये पतला होता चला जाएगा और कैथोड क्या हो जाएगा, समय के साथ वो मोटा होता चला जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा, जब प्योर फॉर्म निकल गया है तो यहाँ पर कुछ इम्प्योरिटीज जो हो जाएंगी वो गिर गिर के क्या हो जाएगी, यहाँ पर इसी एनोड के नीचे इकट्ठा होने लगती है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं, यहाँ पर एनोड मड के नाम से जानते हैं। तो कहने का मतलब आप बताओगे एनोड हमारा क्या होगा, इम्प्योर मेटल होगा, और कैथोड क्या हो जाएगा, प्योर रॉड होगा। एनोड से जो भी मेटल होगा यहाँ पर निकल निकल करके कैथोड पे जाकर के एक्यूमुलेट हो जाएगा। अब यहाँ पर जो एक्यूमुलेट हुआ है इसको हम लोग बाहर निकाल लेंगे और वहाँ पर हमारा प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ कॉपर निकल जाता है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था यहाँ पर। अभी हम लोग देखते हैं यहाँ पर एनोड पे क्या होता है, कैथोड पे क्या होता है। चलिए यहाँ पर एक बार मैं आपको फिर से बता दूँ एनोड पे आखिर हुआ क्या था, क्योंकि एनोड जो हमारा होता था वो क्या होता था, इम्प्योर होता था, ठीक है। एनोड हमारा इम्प्योर मेटल का बना होता था, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखते हैं एनोड पे क्या हुआ। हम लोग जो एग्जाम्पल लिए थे कॉपर का एग्जाम्पल लिए थे, कॉपर सॉलिड होता है। अब ये क्या करेगा, ठीक है, ये सोल्यूशन में इम्प्योर रोड जो था एनोड से क्या करता है, कॉपर निकल निकल करके कहाँ पर आता है, सोल्यूशन में, ठीक है। सी you two plus aqueous बन जाएगा और ये क्या करेगा, सी you two plus बनने के लिए इसको क्या करना पड़ेगा, दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकालना पड़ेगा। ये जो हमारा था ये क्या है, इम्प्योर होता है, ठीक है। इसी को हम लोग एक और नाम से जानते हैं, ब्लिस्टर कॉपर के नाम से भी इसको जान लिया जाता है, ठीक है। इसको ब्लिस्टर कॉपर के नाम से भी हम लोग जानते हैं, ठीक है। इसको हम लोग ब्लिस्टर कॉपर के नाम से भी जानते हैं। अब ये होता है वहाँ पर, कहने का मतलब एनोड से C U two plus solution में आ रहा है। अगर हम लोग बात करते हैं एट कैथोड, कैथोड पे क्या हुआ होगा, ठीक है, रिएक्शन एट कैथोड, कैथोड पे क्या हुआ होगा, तो आप बताओगे जो C U two plus anode ने निकाला था, सोल्यूशन में ये घूम रहा था, तब तक जैसे ही एक कैथोड को पता चला C U two plus solution में घूम रहा है, इसने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन को इसको दे दिया और दो इलेक्ट्रॉन देते ही ये न्यूट्रल हो गया और अपने ही ऊपर क्या करता है, इनको बिठाना शुरू कर देता है, ठीक है। तो ये जा करके कैथोड से जा करके वहाँ पर जुड़ जाएंगे और ये हमारा जो यहाँ पर है वो प्योर कॉपर कहलाता है। क्या कहलाता है यहाँ पर, वो प्योर कॉपर कहलाता है। ये था इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन। यहाँ पर आपको याद क्या रखना है, क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है, एनोड क्या होता है, ठीक है, प्योर की इम्प्योर, कैथोड क्या होता है, आप इसको ऐसे याद कर सकते हैं, आई ए पी सी से आप इसको याद कर सकते हैं। कोड हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं, आई का मतलब इम्प्योर, ठीक है, इम्प्योर कौन है, एनोड, ठीक है। पी सी का मतलब क्या हो जाएगा, पी का मतलब प्योर, प्योर कौन है, ठीक है, आप कह सकते हैं पी सी का मतलब क्या हो जाएगा, प्योर कौन है, कैथोड, ठीक है। एनोड आपका क्या है, इम्प्योर है, कैथोड आपका क्या है, वो प्योर फॉर्म में है, ठीक है। तो आप इसको ऐसे याद कर सकते हो, प्योर आपका हो जाएगा कौन, कैथोड, ठीक है। तो आप इसको आई ए पी सी से भी याद कर सकते हो, तो ये आपको इतना याद रखना है। चलिए यहाँ पर देखते हैं अगला मेथड हम लोग जोन रिफाइनिंग। और यहाँ पर बताया गया जोन रिफाइनिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप सबसे ज़्यादा प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ मेटल पाना चाहते हो, सबसे प्योरेस्ट फॉर्म, तो आपको वहाँ पर कौन सा यूज़ करना पड़ेगा, जोन रिफाइनिंग। जोन रिफाइनिंग होता क्या है इसको मैं आपको बता रहा हूँ। देखो यहाँ पर पहले से आप सबसे पहले आपको एक कॉन्सेप्ट यूज़ करना है, इम्प्योरिटीज़ जो होती हैं वो मोल्टेंट फॉर्म में रहना पसंद करती है, क्या बात हुआ यहाँ पर एक बार फिर से सुनो, जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो चाहती हैं कि मैं मॉल्टेन फॉर्म में कितनी देर तक बना रहूँ, ठीक है, क्योंकि वो उसका जो मॉल्टेन फॉर्म होता है वो स्टेबल फॉर्म होता है, तो हमेशा वो मॉल्टेन फॉर्म में रहना चाहता है। लेकिन अब यहाँ पर हम लोग ऐसा मान लेते हैं कोई एक सिस्टम है, यहाँ पर हम लोग मूविंग हीटर जो मैंने यहाँ पर ये दिखाया है ये हीटर है, ठीक है, इसको हम लोग ऐसा ऐसा घुमा सकते हैं, आगे पीछे कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने ये आपको जो दिखाया है ये एक मेटल की रॉड है, जिस मेटल को हम लोग कंप्लीटली प्यूरीफाई करना चाहते हैं उस मेटल की ये रॉड है, ठीक है। अब यहाँ पर इम्प्योरिटीज़ भी हैं, प्योरिटीज़ भी हैं। अब देखना है आपको, ध्यान देना है क्या होता है कि अब जब हम लोग यहाँ पर कोई हीटर लगा करके क्या करते हैं, इसको हीट करते हैं, तो ये क्या करेगा, मेल्ट हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। अब ये ऐसा मेल्ट हो जाएगा, ध्यान देना आपको समझना है, मेल्ट हो जाएगा, ऐसा मेल्ट हो जाएगा तो इम्प्योरिटीज़ जो हैं, मैंने बताया इम्प्योरिटीज़ कहाँ पर रहना पसंद करती हैं, तो आप बताओगे इम्प्योरिटीज़ मॉल्टेन फॉर्म में रहना पसंद करती है। फिर हमने क्या किया, इस हीटर को अब यहाँ पर शिफ्ट कर दिया, ठीक है। मान लिया हीटर को आगे बढ़ाया, अब हीटर यहाँ पर शिफ्ट हो चुका है, ठीक है। ऐसे हीटर को आगे बढ़ाया, अब हीटर यहाँ पर शिफ्ट हो चुका है, तो ध्यान देना, ठीक है। अब यहाँ पर जब हीटर यहाँ पर हो गया तो जो मेटल था वो मेटल क्या करेगा, फिर से अपने सॉलिड फॉर्म में चला जाएगा। मेटल क्या करेगा, फिर से अपने सॉलिड फॉर्म में चला जाएगा। लेकिन जो इम्प्योरिटीज़ हैं वो क्या करेंगी, वो आगे की तरफ शिफ्ट हो जाएंगी, ठीक है। यहाँ पर जो इम्प्योरिटीज़ थी वो आगे की तरफ शिफ्ट हो जाएंगी ऐसे, और जो मेटल था वो क्या करेगा, फिर से अपने सॉलिड फॉर्म में चला आएगा, क्योंकि अब हम लोग हीटर को यहाँ से यहाँ पर शिफ्ट कर दिए, ये थोड़ा ठंडा होगा, मेटल क्या हो जाएगा, फिर से सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा। लेकिन इम्प्योरिटीज़ वो अपने मॉल्टेन फॉर्म में रहना ज़्यादा पसंद करती है, वो आगे आ जाएगी। फिर यहाँ पर जो मेटल का जितना पार्ट था ये भी क्या करेगा, ये भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, आप बताओगे ये भी लिक्विड फॉर्म में हो जाएगा, मॉल्टेन फॉर्म में हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर जो इम्प्योरिटीज़ है मान लिया यहाँ पर वो भी मॉल्टेन फॉर्म में आ गई, लेकिन जैसे है हम लोग क्या करते हैं, हीटर को आगे मूव करेंगे तो यहाँ पर फिर से जो मेटल वाला पार्ट था वो क्या करेगा, वो सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा, मेटल वाला पार्ट सॉलिड फॉर्म में आ जाएगा, और जो इम्प्योरिटीज़ है वो भी क्या करेंगी, आगे की तरफ बढ़ेंगी। ऐसे यहाँ पर भी हम लोग करेंगे, यहाँ पर भी जो मेटल वाला पार्ट होगा वो यहाँ पर आ जाएगा, और इम्प्योरिटी क्या हो जाएगी, धीरे धीरे शिफ्ट होते होते एक किनारे आ जाएगी। मान लिया यहाँ पर इम्प्योरिटीज़ पूरी इकट्ठा हो गई, ठीक है। हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर हमारा लगभग बहुत ही ज़्यादा प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ मेटल बन चुका है, इम्प्योरिटीज़ एक किनारे पे आकर के यहाँ पर इकट्ठी हो जाएंगी, तो हम लोग क्या करते हैं, इसको शार्पली ऐसे काट के इम्प्योरिटीज़ को बाहर निकाल देंगे, और बचा हुआ जो मेटल होगा आपका कौन सा फॉर्म होगा, प्योरेस्ट फॉर्म होगा, ठीक है। ये आपको याद रखना है। और इसके एग्जाम्पल की अगर हम लोग बात करते हैं, एग्जाम्पल भी आपको याद रखना है। इसके एग्जाम्पल में आपको बताया गया जैसे कि जर्मेनियम हो गया, सिलिकॉन हो गया, बोरान, गैलियम, इंडियम, ठीक है। सेमीकंडक्टर्स में जो यूज़ होते हैं उनका यूज़ यहाँ पर किया जाता है, वहाँ पर प्योरिटी बहुत ज़्यादा मायने रखती है, तो इसलिए बताया गया germanium, silicon, boron, gallium and indium, इनका यूज़ किया जाता है जोन रिफाइनिंग में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, आपको ये याद रखना है।
चलिए हम लोग यहाँ पर अगला प्रोसेस देखते हैं, यहाँ पर वेपर फेज रिफाइनिंग। ठीक है, यहाँ पर बताया गया in this method the metal should form a volatile compound with an available reagent. देखो यहाँ पर जो जिस मेटल को हम लोग प्योर करना चाहते हैं, ठीक है, कॉन्सेप्ट क्या है यहाँ पर बताया गया, जिस मेटल को आप प्योर करना चाहते हो उस मेटल में आप कुछ और चीज़ ऐसा मिला दो जिसकी वजह से अब वहाँ पर वोलेटिलिटी वेपर बनाने की एबिलिटी आ जाए। ठीक है, जब वो वेपर बनाना शुरू कर देगा तो वहाँ पर आसानी से हम लोग क्या कर सकते हैं, उसको सेपरेट कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है कोई एक नई चीज़ वहाँ पर मिलाई जाएगी जिसकी वजह से अब हमारा जो मेटल है उसके पास वोलेटिलिटी का गुण आ जाएगा। ठीक है, क्वालिटी आ जाएगी वोलेटाइल बनने की, और जिसकी वजह से हम लोग उसको क्या करते हैं, हीट करेंगे और वोलेटाइल फॉर्म में उसको बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, तो ये प्रोसेस यहाँ पर चलता है। यहाँ पर पहला जो प्रोसेस होता है उसको कहा गया मॉन्ड्स प्रोसेस। ठीक है, और मॉन्ड्स प्रोसेस से बताया कि हम लोग निकिल का प्योरिफिकेशन करते हैं by using carbon monoxide gas. तो यहाँ पर क्या होता है, जैसे इम्प्योर निकिल हमारा पड़ा हुआ था, ठीक है, हमने क्या किया, जब यहाँ पर कार्बन मोनोऑक्साइड इसके रिएक्शन करे, पहले क्या किया गया, यहाँ पर एक रिएक्शन कराई गई। अब रिएक्शन हो गया तो यहाँ पर क्या हो जाता है, निकिल टेट्रा कार्बोनिल बन जाता है, निकिल टेट्रा कार्बोनिल का फॉर्मेशन हो जाता है। और निकिल टेट्रा कार्बोनिल जो होता है ये वोलेटाइल की प्रॉपर्टी रखता है। फिर अगली प्रॉपर्टी क्या थी, हीट करना। हीट कर दिया, निकिल भी निकलने लगा और कार्बन मोनोऑक्साइड गैस तो बाहर निकल जाएगी, और जो निकिल हो जाएगा ये भी अपनी वेपर बना करके इसको हम लोग आराम से निकाल लेते हैं। ठीक है, वोलेटिलिटी की प्रॉपर्टीज आ जाती है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको याद यहाँ पर रखना है कि कोई इम्प्योर था, वहाँ पर कोई ऐसा सब्सटेंस मिलाया जाता है जिसकी वजह से उसके पास वोलेटिलिटी की प्रॉपर्टीज आ जाए, वेपर बनाने का गुण आ जाए उसके पास। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हीट करेंगे तो हमारा यहाँ पर प्योर फॉर्म ऑफ निकिल मिल जाएगा और कार्बन मोनोऑक्साइड सब बाहर निकल जाएंगे। तो ये था मोन्स प्रोसेस। चलिए यहाँ पर हम लोग अगला प्रोसेस देखते हैं। यहाँ पर वेपर फेज रिफाइनिंग में जो अगला प्रोसेस है वॉन अर्कल प्रोसेस। ठीक है, इसके पहले मैंने आपको बताया मॉन्ड प्रोसेस, वहाँ पर निकिल को प्योरीफाई किया जाता था, वॉन अर्कल प्रोसेस है। यहाँ पर हम लोग जिरकोनियम और टाइटेनियम को क्या करते हैं, प्योरीफाई करते हैं। पहले इसके कॉन्सेप्ट को सीख लेते हैं। बताइएगा this method is very useful for removing all oxygen and nitrogen present in the form of impurities in certain metal like zirconium and titanium. बताया गया कुछ ऐसे मेटल्स जैसे कि जिरकोनियम टाइटेनियम की बात लेते हैं, यहाँ पर ऑक्सीजन और नाइट्रोजन वहाँ पर एज अ इम्प्योरिटी की तरह प्रेजेंट होता है, उन सबको रिमूव करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, वॉन अर्कल प्रोसेस का यूज़ करते हैं। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ जिरकोनियम जो सॉलिड फॉर्म में था अभी ये इम्प्योर है, इसकी रिएक्शन सबसे पहले क्या किया गया, ठीक है, मैंने आपको पहले बताया था हम लोग वेपर फेज रिफाइनिंग पढ़ रहे हैं, और वेपर फेज रिफाइनिंग का मतलब ये होता है कोई ऐसा सब्सटेंस मिला दो कि वो उसके पास वोलेटिलिटी की प्रॉपर्टी आ जाए। तो यहाँ पर आयोडीन से रिएक्शन कराते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाता है, जेड आर आई फोर का फॉर्मेशन हो जाता है गैसियस फॉर्म में। अब यहाँ से जेड आर आई फोर को हम लोग क्या करते हैं, बहुत ही हाई टेम्परेचर दिया जाता है जिसकी वजह से जिरकोनियम अलग हो जाएगा, ये हमारा प्योरेस्ट फॉर्म है। ठीक है, आयोडीन अलग हो जाएगा। तो ये था यहाँ पर वॉन अर्कल प्रोसेस। याद क्या रखना है, जिरकोनियम टाइटेनियम। इसके पहले मैंने क्या बताया, मॉन्ड प्रोसेस, क्या याद रखना है, किसको प्यूरिफाई करते थे, निकिल को प्यूरिफाई करते थे। देखो हम लोग जितना भी पढ़ रहे हैं सारी चीज़ें आप अगर एनसीईआरटी से मिलाओगे उसका लैंग्वेज भी आपको मिलेगा, ठीक है, जो भी एग्जांपल्स हैं, जो भी स्टेप बाय स्टेप वहाँ पर दिया गया वैसे हम उसको यहाँ पर एक्सप्लेन करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो ये आपको याद रखना है सारी चीज़ें एनसीईआरटी से, और आपको पता है क्वेश्चन एनसीईआरटी से ही पूछा जाएगा, इसलिए बाहर का कुछ भी नहीं पढ़ाया जा रहा है। आप एनसीईआरटी से मिलाओ, जितना भी मैंने आपको यहाँ पर पढ़ाया अभी तक का, आप जो भी पढ़ोगे आगे भी सब कुछ एनसीईआरटी बेस्ड है, ठीक है, पूरा एनसीईआरटी से ही लिया गया यहाँ पर। चलिए यहाँ पर हम लोग अगला मेथड देखते हैं, एमलगमेशन प्रोसेस, ठीक है। एमलगमेशन प्रोसेस, यहाँ पर एमलगम, एमलगम किसको कहा जाता है, मरकरी, ठीक है, नाम से लग रहा है यहाँ पर मरकरी का यूज होता है, लेकिन सबसे पहले देखते हैं ये प्रोसेस किसके लिए यूज किया जाता है। यहाँ पर लिखा है this method is used for getting noble metals, जैसे कि यहाँ पर गोल्ड हो जाए, सिल्वर हो जाए, फ्रॉम their native ores. बताया गया अगर किसी, जैसे कि हम लोग नोबल मेटल्स की बात करते हैं, गोल्ड और सिल्वर को उनके नेटिव ओर से प्यूरिफाई करना है तो वहाँ पर एमलगमेशन प्रोसेस यूज़ किया जाता है। जैसे कि मान लिया कि हमने क्या किया, कोई भी हमारा मेटल था, गोल्ड और सिल्वर में से कोई एक था, उसका हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर पाउडर फॉर्म लेते हैं, ठीक है। उसका जब पाउडर फॉर्म लिया गया तो उसमें हमने क्या किया, मरकरी के साथ उसकी रिएक्शन कराई, तो मरकरी इससे मिल करके क्या करता है, एमलगम का फॉर्मेशन कर ले जाता है। किसका फॉर्मेशन करता है, एमलगम का। फिर एमलगम को डिस्टिल कर लेते हैं, हीट कर देते हैं, डिस्टिलेशन करते हैं, तो वहाँ पर मेटल अलग हो जाएगा प्योर फॉर्म में, और वहाँ पर मरकरी अलग हो जाता है। तो ये एमलगमेशन प्रोसेस था, ये भी आपको याद रखना है किसके लिए यूज़ किया जाता है, सिल्वर और गोल्ड के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें क्या यूज़ किया जाता है आप बताओगे, किसकी मदद से किया जाता है, मरकरी की मदद से किया जाता है। मरकरी पहले एमलगम बनाता है, तो उसके बाद फिर डिस्टिल किया जाता है, डिस्टिलेशन किया जाता है, तो मरकरी अलग मेटल अलग हो जाता है। अगला प्रोसेस यहाँ पर देखते हैं क्रोमेटोग्राफिक मेथड, ठीक है। क्रोमेटो, क्रोमा का मतलब होता है कलर, ठीक है। कलर के बेसिस पे कैसे उसको हम लोग वहाँ पर सेपरेट करते हैं। सबसे पहले इसका कॉन्सेप्ट हम लोग देखते हैं ये किस कॉन्सेप्ट से बेस्ड है। क्या क्या this method is based on the principle that different components of mixture are differently absorbed on an absorbent. बताया कि हम लोग क्या करते हैं, कोई एक एब्जॉर्बेंट लेते हैं, एक पर्टिकुलर एब्जॉर्बेंट लेते हैं, और एब्जॉर्बेंट का काम क्या होता है, वो क्या करता है, एब्जॉर्बेट को अपने ऊपर बिठा लेता है, चिपका लेता है, ठीक है। बताया गया यहाँ पर जितने भी एब्जॉर्बेट होगा, ठीक है, एब्जॉर्बेट होगा, वो क्या करेगा, एब्जॉर्बेंट के ऊपर वहाँ पर बैठना शुरू करेगा, लेकिन सबका रेट क्या होगा, डिफरेंट डिफरेंट होगा। मान लिया वहाँ पर बहुत सारे लोग हैं, कोई क्या करता है, जाता ही तुरंत वहाँ पर उसके ऊपर क्या करता है, एब्जॉर्बेट के ऊपर बैठ जाता है, कोई थोड़ी देर आगे चलता है उसके बाद वहाँ पर उसके ऊपर बैठता है, ठीक है, कोई और आगे जाता है, तो ऐसे होता है। जैसे कि यहाँ पर मैं जल्दी से आपको बता दूँ, मान लिया ऐसा कोई हम लोग ऐसा लेते हैं, ठीक है, इस टाइप का ट्यूब ले लेते हैं यहाँ पर, ऐसे ट्यूब मैं आपको समझाने के लिए जल्दी से बता रहा हूँ, रफली डायग्राम बना रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। ऐसा कुछ हम लोग ट्यूब ले लेते हैं और मान लिया यहाँ पर हमने कोई भी चारकोल कुछ भी यहाँ पर एक एब्जॉर्बेंट रखा है, क्या रखा है यहाँ पर, एक एब्जॉर्बेंट रखा है। यहाँ पर जो मैंने डॉक्टर दिखाया है ये हमारा क्या है, एड्सॉर्बेंट है, ठीक है, एड्सॉर्बेंट है, सुटेबल एड्सॉर्बेंट कोई भी है। अब हमने मान लिया जो हमारी जो इम्प्योरिटीज़ हैं या फिर जो भी जिसको हम लोग प्योरीफाई करना चाहते हैं, यहाँ पर क्रशिंग, ठीक है, यहाँ पर हमारा और ऐसा है, ठीक है, यहाँ पर बहुत सारे लोग मिले हुए, ठीक है, इसको यहीं पर डाल देते हैं। आपको बस समझना है इसका मतलब, ठीक है, यहाँ पर डाल दिया। मान लिया यहाँ पर बहुत सारे लोग थे, इसमें से कोई एक ऐसा था वो क्या करता, आते ही जैसे यहाँ पर आया वो क्या करता है, यहाँ पर इसके साथ एड्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है, इस एब्जॉर्बेंट के ऊपर आकर के यहाँ पर बैठ जाता है, ठीक है। और कुछ यहाँ पर कुछ और ऐसे सब्सटेंस थे, वो क्या करते हैं, यहाँ पर तुरंत नहीं होते, लेकिन थोड़ा सा वो नीचे आते हैं, ठीक है, वो आकर के यहाँ पर बैठ जाता है, ठीक है। ध्यान देना है आपको, यहाँ पर कोई एक सब्सटेंस थोड़ी देर बाद आके बैठता है तो वो नीचे आ जाएगा, ठीक है। और मान लिया कोई एक और है, कोई एक सब्सटेंस और है, वो क्या करता है, और नीचे आता है, ठीक है। यहाँ पर पहुँचने के बाद तब वो जाकर के इसके ऊपर बैठता है और बैठेगा, मान लिया पर्टिकुलर सबको एक एक कलर दे रहे हैं, इस एड्सॉर्बेंट के ऊपर बैठने पर क्या करते हैं, वहाँ पर कोई कलर आ रहा है, ठीक है। क्रोमेटोग्राफिक का मतलब होता है कलर देख करके उसको सेपरेट करना, ठीक है। और बहुत ही बेस्ट मेथड होता है, बहुत ही आसान होता है, बहुत ही अच्छा मेथड माना जाता है क्रोमेटोग्राफिक मेथड। अब देखो यहाँ पर बहुत सारे लोग थे, ठीक है, हमको यहाँ पर पता नहीं चल रहा था, लेकिन जैसे हमने यहाँ पर एब्जॉर्बेंट के अंदर डाला, चूंकि सबका क्या था, डिफरेंट रेट था इसके साथ एब्जॉर्ब होने का, ठीक है। मान लिया यहाँ पर जो पर्पल कलर मैंने आपको दिखाया है, ये क्या कर जाता है, जाते ही तुरंत यहाँ पर एब्जॉर्ब हो जाता है, ठीक है। जाते ही वहाँ पर क्या करता है, एब्जॉर्बेंट के ऊपर एब्जॉर्ब हो जाता है। लेकिन यहाँ पर जो आपको रेड कलर दिखाया गया वो थोड़ा सा नीचे जाता है, क्योंकि इसका एड्सॉर्बेंट एड्सॉर्प्शन का रेट थोड़ा सा स्लो था, तो क्या करता है, थोड़ी देर बाद जाकर के इस पर एब्जॉर्ब होता है और कलर देता है। लेकिन यहाँ पर जो मैंने आपको यहाँ पर ब्लू कलर दिखाया है, ठीक है, यहाँ पर ये बताया गया वो बहुत ही देर बाद जाकर के एड्सॉर्बेंट के ऊपर एड्सॉर्ब होता है। अब बताओ, अब अगर आपको पता है कि पर्टिकुलर कोई इसमें ये कलर देता है, कोई एक सब्सटेंस ये कलर देता है, कोई एक सब्सटेंस ये कलर देता है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, आसानी से सबको सेपरेट कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से अगर हमको ये ब्लू ये वाला चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से इसको ओपन करेंगे और जैसे ये आएगा इसको अलग करके एक बीकर में रखा, फिर इसके बाद क्या हो जाएगा, इसको और ऐसे नीचे आएगा, ठीक है, इसको यहाँ से ओपन करेंगे तब रेड वाले का नंबर आएगा, उसको दूसरे बीकर में ले लेते हैं, फिर ये पर्पल कलर वाले का नंबर है उसको दूसरे बीकर में ले लेते हैं। ये था क्रोमेटोग्राफिक मेथड। तो ये पूरे मेथड हो चुके हैं यहाँ पर रिफाइनिंग ऑफ मेटल का, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जितने भी प्रोसेस थे मेटलर्जी के वो हो चुके हैं कंप्लीट, ठीक है।